अगर हम पूरी मानदारी लगन और मेनस से काम को करें, तो हमें बहुत अच्छे रिजल्स मिलने वाली है स्टुडेंट्स, आज हम ऐसे ही गाईट सब को पढ़ेंगे अबाउट मारिया सारापोगा, जो पार्ट टू है अगर भी हाई भूग चाप्टर एट का स्टुडेंट्स, मारिया सारापोगा ने मंडे 22 अगस्ट 2005 में वीमन टैनिस के वर्ड में नमम वन खिताब को प्राप्त किया था, नममर वन पोजिशन इन वे प्राप्त की थी इस्टुडेंट्स, और ये अपने जीवन के बारे में, अपने करियर के बारे में बताती है, शी अ रस्य दूर्पल आपनी मां से दो सार के लिए अलग होना पड़ तब ये बहुत दुखी हुई थी इस इस दा मिजरेबल कंडिशन स्टुडेंस की नौ साल में आप अपने पैरेंट्स से अलग हो रही हैं इनके फादर इनको छोड़ने गए तो बट वो भी वहाँ पर जादा नहीं रूप पाए क्योंकि उनको भी नारिया के लिए सेक्रिफाइसेज करने थी उनकी टेनिंग के लिए उनकी अकैडिमी के लिए बलिदान देना था उनको भी महिनत करनी थी स्टुडेंस तो जब दो साल के बाद ये अपने होस्टल में रहने लगी कमबडिया देन स्टुडेंस इनको जो इनके सीनियर्स थे वो बहुत परिशान करते थे जैसे क्योंकि ये फॉर्णर थी तो ये छोटी थी रात को आठ बजे सोजाती थी और वो ग्याना बजे खेल के आते थे सीनियर्स इनके तो कहते थे स्टुडेंस की रूम साब करो अभी ये बड़तन साब करो इस्टुडेंस इनको बहुत बुरा लगता था बड़िनों ने इन डिप्रेशन में नहीं आई और अधर स्टुडेंट होते तो वो छोट चार के आदा कि हमसे नहीं हो रहा बड़िनों ने का कि मैं डटकर मुकावरा करूँगी इन हर्डल्स का, इन प्रोग्लम्स का, इन डिफिकल्टीस का क्योंकि मुझे उचाई पर पहुचना है क्योंकि मुझे अपनी गोल को प्राप्त करना है इस्टुडेंस इनको एक मंत था कि जू हाड़ बर्ट फेस टफ कमप्टिशन एंड गैट दा बैट रिजल्स एंड गैट दा सक्सेज कठीन परिशन गरो और सक्सेज प्राप्त करो इस्टुडेंस इनोंने कभी हाड नहीं माली अपने जीवन में जब इन से पूछा गया कि आप अपने परसनल लाइफ के बारे में रताए ये तो इनोंने कहा कि मुझे फैशन बहुत पसंद है इस्टुडेंस इतनी मुझी उचाई पर बुछने वाली लड़की फैशन कोई मैच नहीं खाता था कोई चैले नहीं है इनकी परसनलिटी से बड़ी मुश्कुराहट के साथ कि मुझे सिंगिंग, डांसिंग और बढ़ के लिए कपड़े पहना बहुत पसंद रहा है ये खाने में चोकलेट पसंद करती थी और चोकलेट के साथ कोल्डिंग पीना पसंद करती थी इस देंस और इनकी जो जब इन से पूछा गया कि आप और क्या-क्या पसंद करती हैं तब इनों ने कहा कि मुझे शाम पो घूमना बाल कने में बहुत पसंद है फ्रेश एर लेना और मार् sorry, नोबल से पढ़ना वो भी डिटेक्टिब नोबल से पढ़ना बहुत पसंद रहा है तो तो इस इस आप अप्सित्ज पार प्रुटबा बेगन विर चाफटर धरी समतिंगे ने समतिंगे बाल्या सारपबा समतिंगे उर्ड बाली अट्राप्वबबा समतिंगे अप्रूबबा विट रड़ी स्मान अल्मरु प्रूमर् इट्राचर there is something deserving, deserving means likable but suspectable, miss कि हम उसके personality में कुछ चीज ऐसी है जो हम पसंद करते हैं but doubt होता है about मार्या सारापोबा के बारे में हमें doubt होता है किस बात का, something at odds with her lady smile and glamorous attire, कि उसके चेहरे पर हर समय मुस्कान होना और glamorous miss attractive dresses, attire miss dresses उसका जो dress code है वो बिल्कुल attractive होना यानि कि fashion के मामले में आगी होना and that something in her lifted her own Monday 22nd August 2005 to the world number one position in women's tennis और जिस नहीं Monday 22nd August 2005 को संसार में women tennis की number one position पर अपने आपको ला दिया हो ऐसी lady जो इतना fashion करे तो उसके बारे में कुछ उसकी personality में यह जो quality है यह उससे बिल्कुल भी suit नहीं करती है I mean tally नहीं करती है All this happened in almost no time और यह सब बहुती कम समय में हुआ Poised beyond her years the Siberian born teenager took just four years as a professional to teach the pinnacle तुरी चिदा pinnacle और pinnacle means highest peak और इतनी उची position पर पहुँचने में Maryasara Poba को केबल चार साल ही लगे जो beyond her years she's Siberian born Siberian में जनुवी इस लड़की को training के दोरान चार साल ही लगे इतनी उची position पर पहुँचने में However, the rapid ascent in a fiercely competitive world began nine years before with a level of sacrifice few children would be prepared to endure Little Maria had not yet celebrated her tenth birthday when she was packed up to train in the United States However, the rapid ascent in a fiercely competitive world began nine years before जबकि जो मारिया सारा पोवा थी वो इस competitive संसार में नो वर्स पहले ही आ गई थी And उन्होंने इतना बनिदान दिया कि कुछ बच्चे ही ऐसे होते हैं कुछ बच्चे ही preparedness तयार होते हैं इतना endurance सहन करने के लिए जितना उन्होंने दुख उठाया सहन किया Little Marya had not yet celebrated Little Marya ने अभी अपना दस्वा बढ़ देवी यानि के वो नो साल की थी दस्वा बढ़ देवी उन्होंने अपना नहीं बनाया था When she was packed up to train in United States जब उनको train के दवारा United States जाना पड़ा तो इतनी छोटी उम्र में वो United States सही गई थी That trip to Florida with her father Uri launched her on the path to success and stardom यही से जो Florida की trip थी यही से उनके father Uri के साथ जो लोंच होई थी उसी से उनको success का मार्ग मिल गया था But it also required a heart wrenching two years separation from my mother Yelena But दो साल उनको अपनी मां से heart wrenching में बहुती miserable condition होती है जब हम अपने छोटी age में अपने parents से अलग रही तो Yelena से दो साल तक उनको अपनी मां से दूर रहना पड़ा The letter was compelled to stay back in Siberia because of visa restrictions क्योंकि उनकी मां उनके साथ नहीं जा सकी क्योंकि उनको visa restriction कर दिया गया था उनको रोग दिया गया था Siberia में The nine-year-old girl had already learned an important lesson in life that tennis excellence would only come at a price The nine-year-old girl had already learned an important lesson in life इस नो साल के लड़की ने अपने जीवन के इंपोटेंट lesson यानि के इंपोटेंट सीख सीख ली थी कि tennis के लिए वो tennis की उचाईयों तक पहुचने के लिए कोई भी price कोई भी price देने के लिए तयार थी I used to be so lonely मारिया सारापोबा recalls अब मारिया सारापोबा अपने दिनों को याग करके बताती है कि I used to be so lonely मैं बहुत अकेली हो गई थी I missed my mother terribly terribly miss very much बहुत ही जादा मैं अपनी मा को miss करती थी याब करती थी My father was working as much as he could to keep my tennis training going so he could not see me either मेरे पापा इतना जादा बलिदान कर रहे थे इतना जादा hard work कर रहे थे मेरे लिए जिससे कि वो मेरे tennis की training को आगे रख सके continue रख सके so इसलिए वो मुझसे मिलने नहीं आ सकती थे Because I was so young I used to go to bed at 8pm the other tennis people would come in at 11pm and wake me up and order me to tidy up the room and clean it क्योंकि यह जो मारे साह अपापा है अभी 9 years की है तो वो कहती है Because I was so young क्योंकि मैं बहुत छोटी थी इसलिए I used to go to bed at 8pm इसलिए मैं जल्दी सोने के लिए आठ वजे ही सोने के लिए चली जाती थी The other tennis people would come जो दूसरे tennis people means students आते थे तो वो 11 वजे खेल करके आते थे and wake me up और मुझे जगा देते थे और कहते थे order देते थे मुझे to tidy up the room and clean it कि मैं अपना room साफ करूँ Instead of letting that depress me I became more quietly determined and mentally tough I learnt how to take care of myself I never thought of quitting because I knew what I wanted Instead of letting that depress me मतलब की depression में आने के बजाए उनकी जो बाते थी मुझे depression में नहीं डालती थी I became more quietly determined and mentally tough मैंने अपने आपको मानसिक तोर पर बहुत ही determined बना दिया था कि मैं किसी भी चाए कुछ भी हो जाए मैं अपनी training छोड़ूंगी नहीं अपना goal प्राप्ट करके ही रहूंगी तो यहाँ क्या दिखाया गए मार्या स्वारा पोबा की determination दिखाई गई I learned how to take care of myself मैं जान गई थी कि मुझे अपनी देखभाल कैसे करनी है I never thought of quitting मैंने कभी भी चोड़ने की training को चोड़ने की बात अपने मन में सोची नहीं because I knew that what I wanted क्योंकि मैं जानती थी कि मुझे क्या चाहिए When you come from nothing and you have nothing then it makes you very hungry and determined I would have put up with much more humiliation and insults than what to steadfastly pursue my dream When you come from nothing जब आपको आपकी background भी अच्छी नहो and you have nothing और आपके पास भी कुछ नहो means आप लीच नहो आपके पास money नहो जादा then it makes you very hungry and determined तब आपको किसी काम को करने की लगन और जादा बर जाती है अपने goal को प्राप्त करने के लिए आप और determined हो जाते हो भूके बन जाते हो कि मैं कैसे इस goal को achieve करूँ I would have put up with much more humiliations मैंने भी बहुत ज़्यादा put up miss bear करना सहन करना मैंने भी बहुत ज़्यादा humiliations miss अपमान and insults सहन करी then to set straight fastly परन्तु मैं डगमगाई नहीं pursue my dream बलकि मैं अपने dream को पाने के लिए अपने उदेश्य को पाने के लिए अपने aim को पाने के लिए मैं ध्रडने चे रही that thought though sorry that toughness runs through Marya even today it was the key to her begging the women's single crown at Bimbledon in 2004 and to her mature rise to the world number one sport the following year that toughness और आज भी वो जो toughness runs through Marya even today आज भी Marya के दिल में वो mentally toughness कि हाँ मुझे ये करना है तो करना है वो आज भी दिखाई देती है it was the key to her begging the women's singles crown at Bimbledon in 2004 और इसी toughness नहीं आज मैरिया सारा पोबा को women's single की जो 2004 में Bimbledon में हुई थी उसको number one position पर पुचा दिया and her maturic rise to the world number one sport the following year और आने वाले समय में बहुत ही जल्दी मेरी जो ये number one की position है ये बहुत जल्दी बढ़ गई थी While her journey from the frozen plains to Siberia to the Smith of Ma women's tennis has touched the hearts of tennis fans for the youngest herself there appears to be no room for sentiment sentiment means emotion feelings While her journey from the frozen plains जबकि Siberia की रहने वाली उस लड़की की यात्रा मारिया की यात्रा frozen plane मिस वर्फिले इस्थान से शुरू ही थी and सुमित ओ women's tennis और आज वो women's tennis की उचाई पर पहुँच गई है चोटी पर पहुँच गई है has touched the heart of tennis जब वो अपने वारे में अपने fans जो है tennis के fans से उनको बताती है तो वो भी बहुत emotional हो जाती है for the youngest herself there appears to be no room for sentiment पर इतनी छोटी होने के बाबजूद भी उसके मन में कोई emotional feeling नहीं आती है वो कभी भी रोती नहीं है इस बात को याद करके कि मैंने कितने दुख उठाए क्योंकि जब हम दुख उठा करके किसी सुख की प्राप्ती हो जाती है तो हम दुख के दिनों को भूल जाती है अब प्राप्ती है पाने का वो क्या था ता स्ट्रेट लोक्स एंड आंसर सी गिप्स जब उससे इंट्रव्यू में कोशन्स पूचे जाते हैं तो उसकी जो देखने का तरीका है मिन्स वो सर्माई नहीं उसको विजब भी हजिटेशन नहीं हुआ और उसने का है कि अबाउठ रेमिशन कि उसका जो एम था उसका जो गोल था मेक इट एमपली क्लियर उसने बिल्कुल क्लियर कर दिया था इस बात को कि जब हम इतनी उचाईयों को प्राप्त करते हैं इतने बड़े गोल को हम प्राप्त करते हैं तो हमें बनिदान तो देने ही परते हैं उसमें सेक्रिफाइस तो होते ही हैं I am very very competitive मैं बहुत बहुत ज़्यादा प्रति होगी थी बहुत ज़्यादा दूसरों के साथ competition करने वाली थी I work hard at what I do जो भी मैं करती हूँ उसमें मैं कठिन परिश्रम करती हूँ उसको मैं बड़े मेहिनस से करती हूँ It's my job, यही मेरा काम है, this is her mantra for success, यही उसके सफल होने का मंत्र है Though Maria Sarapova speaks with a pronounced American accent, she proudly parrids her Russian nationality, clearing all doubts, she says I am Russian Though Maria Sarapova speaks with a pronounced, जबकि मारा Sarapova जब बोलती है, तो उनके बोलने में America की जो pronunciation है, वो साप दिखाई देती है क्योंकि वो America में पढ़ी हूई थी, she proudly parrids her Russian nationality, फिर भी वो गर्ब से अपने देश भक्ती को parrids मिस दिखाती है, display करती है फिर भी उनके बातों में उनकी देश भक्ती दिखाई देती है, clearing all doubts, सारे संदेहों को दूर करते हुए, इसपस्ट करते हुए वो कहती है कि I am Russian, मैं Russian हूँ, मैं Russian में पैदा हुई हूँ It's true that the US is a big part of my life ये सही है कि US मेरे जीबन का एक बहुत बड़ा हिस्सा है बटाई है Russian citizenship पर मेरे अंदर तो Russia की नागरिक्ता है, Russia की नागरिक्ता है My blood is totally Russian, मेरे जो blood है, मेरे शरीर में जो blood है वो Russia का है I will play my Olympics for Russia if they burn me यदि कभी वो मुझे बुलाएंगे खेलने के लिए तो मैं Russia के लिए ही Olympics में participate करूँगी, मैं उनके लिए ही खेलूँगी Like any number of teenager sensations, मैर्या सारा को वार लिस फैशन, singing and dancing as a hobbies जब उनकी personal, personality के बारे में पुछा जाता है personal likings के बारे में पुछा जाता है तो वो कहती है, like any number of teenagers जैसे दूसरे जो teenagers होते हैं मार्या सारा को वाके तरह उनकी भी नाम इसका भी नाम लिस्ट में था, fashion की लिस्ट में यानि के fashion करती थी, वो singing and dancing करती थी as a hobbies, ये क्योंकि उनकी hobbies थी she loves reading the novels of Arthur Cannon Doyle वो Arthur Cannon Doyle के novels परना पसंद करती थी क्योंकि Arthur Cannon जो दोले थे, वो detective noblist थे her fullness for sophisticated evenings gowns appears at awards with her love of pinnacle cakes with chocolates spread and fizzy orange drinks वो कहती हैं कि उनका जो प्यार है, वो जो पसंद करती हैं वो है sophisticated evening gowns, सामको बहुती fashionable gown पहनना and as a beautiful old लगता है students जब हम देखते हैं कि इतनी उचाई पर पहुंचने वाली लड़की इतने fashion भी पसंद करती होगी तो love of pancakes और pancakes खाना क्योंकि लगता है कहीं न कहीं उनका बचपन उनसे गुम हो गया था, बचपन में वो ये सब नहीं कर पाई थी तो इसलिए आज वो कहते हैं कि मैं pancakes जिस पर कि चोकलेट पहला हुआ हो चोकलेट लगा हुआ हो इतना ज्यादा healthy food खाती है वो and fizzy orange drinks और जो allated fizzy यानि जिस पर बुलबुले आते हैं जहां आते हैं ऐसा orange drinks पीती हैं इस्टुडेंट्स जो चोकलेट लेती हैं वो बहुती calories से भरा हुआ होता है और जो वो एक तरफ तो अपनी figure maintain कर रही हैं दूसरी तरफ इतना calories से high calories का जो food है वो ले रही है तो वो कहते हैं कि मैं दोनों चीज़ों को एक साथ करती हूँ Mariya Sarapova cannot be pigeonholed or categorized Her talent, unwavering desire to succeed and readiness to sacrifice have lifted her to the top of the world Few would grudge her the riches she is now reaping Mariya Sarapova cannot be pigeonholed or categorized Mariya Sarapova को हम किसी भी strategy में नहीं रख सकते क्योंकि her talent, उसका जो talent है Unwavering, ने डगमदाने वाली form determination है, desire है और success को प्राप्त करने वाली readiness है sacrifice करने वाला, sacrifice है उनके अंदर हर सफलता को प्राप्त करने के लिए हर समय sacrifice करने के लिए, वालिदान करने के लिए तयार रहना have lifted her to the top of the world इसी सब भावना उन्हें, उन्हें संसार की उची चोटी पर पहुँचा दिया and few would grudge, कुछ ही लोग ऐसे होते हैं the riches she is now raping grudge, मिस जो उनसे थोड़ा opposite mind के हैं, वो कहते हैं, उनसे जिलस करते हैं कहते हैं कि वो बहुत rich हो गई है, बहुत ही rich, यानि कि जो बहुत ज़्यादा पैसा कमा लिया है उसी की फसल काट रही है, उसी को आज वो भोग रही है this is what she has to say about her monetary gains from tennis of course money is a motivation, tennis is a business and a sport but the most important thing is to become number one in the world that's the dream that kept me going this is what she has to say, ये वो क्या कहती है last में about her monetary gains, जो उसने पैसा प्राप्त किया, मनी प्राप्त किया उसके बारे में वो कहती है from tennis, कि tennis से जो मैंने पैसा प्राप्त किया, जो धन मैंने प्राप्त किया of course money is a motivation, हाँ, money एक motivation है अगर money है, तभी हम किसी काम के लिए सोचते है tennis is a business, tennis मेरा एक business भी है and a sport और एक game भी है, मिन्स उससे में पैसा भी कमाती हूँ और मैं game की तरह भी उसको खेलती हूँ but the most important thing is to become number one in the world परन्तु most important thing क्या है, कि संसार में number one होना संसार में सबसे उची position को प्राप्त करना that's the dream that kept me going और यही सपना था जिसने मुझे आगे बढ़ने पर मजबूर किया इसी सपने को लेकर मैं आगे बढ़ी students, we have completed the chapter now I hope you understood it very well and you did not find any difficulty to do question answers so now stay home, stay safe